इंडियन एर फोर्स और इंडियन आर्मी ने एक ऐसा कारणामा दिखाया जिसे देखेंगे आप भी सुनेगी तो आपको भी गर्व मैसूस होगा दरसल 15,000 फीट की उचाई पर पोचेबल अस्पिताल पहुचा करके इते हास रच्टिया है सेना ने इस अस्पिताल की खासियत क्या है दिखाते हैं आपको अपने इस रपोच में हिंड की ताकत देख दुनिया दंग 15,000 फीट की उचाई पर पहुचाया अस्पिताल दुनिया का पहला पोटेबल हॉस्पितल दिलों में होसलों का तूफान लिये फिरता हूँ मैं हिंदुस्तान हूँ पानी से भी दिये जलाने का हुनर लिये फिरता हूँ मैं भारतिये सेना हूँ दुनिया करती जिसे सलाम वो है भारत का सैनिक महान रन भूमी में दुश्मन को जो चटाय धूल वो है भारत का जवान जियां हिंद के रनबाकुरों ने कमाल कर दिया है भारतिय सेना ने एक एहम पैराड्रॉप अभियान में 15,000 फीट की उचाई पर दुनिया का पहला पॉर्टेबल अस्पताल पहुचा कर इतिहास रच दिया है इंजिन आर्मी और इंजिन एरफोर्स ने जॉइंट मिशन में कामियाबी हासल की है इस पॉर्टेबल अस्पताल का नाम आरोग्य मैत्री क्यूब है भारतिय वाई उसेना ने क्यूब को एरलिफ्ट करने और सही तरीके से पैराड्रॉप करने के लिए C-130, J-Super Hercules विमान का इस्तमाल किया आरोग्य मैत्री पॉर्टेबल अस्पताल की खासित पर नज़र डाले तो यह दुनिया का पहला पॉर्टेबल अस्पताल है 72 क्यूब से बना है आरोग्य मैत्री अस्पताल 200 से अधिक रोग्यों का इलाज हो सकता है पॉर्टेबल हेल्थ क्यूब आपात स्थिती में मनददगार साबित होगा सिर्फ 12 मिनिट में इसे कहीं भी पहुँचाया जा सकता है आपको बता दे कि पियमोदी ने 2023 में ग्लोबल साउथ समिट में आरोग्य मैत्री परियोजना की घोशना की थी और इतने कम समय में उस परियोजना को जमीन पर उतार दिया गया है